हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel A to Z biology classes पर। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आप सभी की पढ़ाई भी अच्छे से चल रही होगी। आज के इस वीडियो में यहाँ पे हम class eleventh biology NCERT chapter seven के जितने भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं और उनके आंसर यानी जितने भी मोस्ट एमसीक्यू हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, वो हम आप लोगों को आज की इस वीडियो में पूरा का पूरा कवर कराने वाले हैं। तो चलिए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि मेढक जो है यह किस वर्ग से संबंधित है? तो मेढक जो है एम्फीबिया यानी कि उभयचर वर्ग से संबंधित है। राइट आंसर आपको याद रखना है एम्फीबिया। अगला क्वेश्चन है, उत्सर्जी पदार्थ की दृष्टि से मेढक होता है। उत्सर्जी पदार्थ की दृष्टि से मेढक क्या उत्सर्जित करता है? तो मेढक जो है यूरिया उत्सर्जित करता है। मेढक में आपको दो कंडीशन आ जाएगी। जो मेढक का टैडपोल लार्वा होता है वो बेसिकली अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं, लेकिन जो वयस्क मेढक होते हैं वो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। तो आपको मेढक में दोनों चीजें याद रखनी है। यदि मेढक में वयस्क मेढक पूछता है तो यूरिया उत्सर्जित करते हैं, लेकिन यदि पूछे कि लार्वा जो मेढक के होते हैं तो वो अमोनिया उत्सर्जित करते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन है यहाँ पे कि काकरोच का शरीर बटा होता है। तो काकरोच का शरीर तीन भागों में बटा होता है, सिर भाग में, वक्ष भाग में व उदर में, यानी तीन भागों में काकरोच का शरीर बटा होता है। अगला क्वेश्चन है कि काकरोच के श्वसन तंत्र में कितनी जोड़ी श्वास रंध्र पाए जाते हैं? तो आपको याद रखना है दस जोड़ी। कितने पेयर्ड? तो टेन पेयर्ड, दस जोड़ी। अगला क्वेश्चन है, केचुए में भोजन को पीसने का कार्य किसके द्वारा होता है? तो केचुए में एक विशेष प्रकार की रचना पाई जाती है जिसे हम कहते हैं गिजार्ड, और इसी के द्वारा केचुए में भोजन को पीसा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि केचुए का उत्सर्जी अंग कौन सा है? तो क्या है? नेफ्रिडिया। कौन सा उत्सर्जी अंग है भैया केचुए का? तो नेफ्रिडिया। अगला क्वेश्चन है, कंकालीय पेशी की प्रकृति होती है। तो कंकालीय पेशियां कैसी होती है? ऐच्छिक होती है, अर्थात हमारी इच्छा के अनुरूप ही वो कार्य करती हैं। अगला क्वेश्चन है कि चिकनी पेशी की प्रकृति होती है। जो पेशियां चिकनी होती है उनकी प्रकृति कैसी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनैच्छिक होती है, अर्थात वो क्रियाएं जो है अनैच्छिक होती है। अगला क्वेश्चन है, मास्ट कोशिकाएं कहां पाई जाती है? तो हमेशा आपको याद रखना है कि जो मास्ट कोशिकाएं होती है ये संयोजी ऊतकों में पाई जाते हैं। तो संयोजी ऊतक के कई सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे सबसे बड़ी एग्जाम्पल हो गया ब्लड यानी कि रक्त। तो यह रक्त एक प्रकार का तरल संयोजी ऊतक होता है। तो मास्ट कोशिकाएं हमेशा कहां पाई जाती है? संयोजी ऊतक में, यानी कि कनेक्टिव टिश्यू के अंदर। अगला क्वेश्चन है, केचुए में टिप्लोसील का कार्य लिखिए। केचुए में जो टिपले, टिप्लोसील संरचना पाई जाती है इसका काम क्या होता है? तो इसका कार्य होता है भोजन का अवशोषण करना। क्या काम होता है? भोजन का अवशोषण करना। अगला क्वेश्चन है, अस्थि को अस्थि से जोड़ने वाला ऊतक कहलाता है। तो ऐसे ऊतक जो कि अस्थि को अस्थि से जोड़ते हैं उसे हम क्या कहते हैं? लिगामेंट कहलाता है। तो लिगामेंट का काम क्या होता है? दो अस्थियों या दो हड्डियों को आपस में जोड़ना।
अगला का अगला क्वेश्चन है देखिए कि पेशी को अस्थि से जोड़ने वाले ऊतक क्या कहलाते हैं। अब देखिए अभी आपने देखा कि अस्थि से अस्थि को अस्थि से जोड़ने वाली संरचना क्या कहलाती है? लिगामेंट कहलाती है। जबकि अस्थि को पेशी से जोड़ने वाली रचना या जोड़ने वाले ऊतक क्या कहलाते हैं? टेंडन। क्या कहलाते हैं? टेंडन कहलाते हैं। दोनों दोनों आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अस्थि को अस्थि से कौन जोड़ता है? लिगामेंट। और पेशी को अस्थि से कौन जोड़ता है? टेंडन। अगला क्वेश्चन है, ऊतकों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ऊतकों का अध्ययन हिस्टोलॉजी कहलाता है। ठीक है, क्या कहलाता है? हिस्टोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतुओं के बाहरी, भीतरी एवं स्वतंत्र सतहों पर पाया जाने वाला जो ऊतक होता है वो क्या कहलाता है? वो उपकला ऊतक कहलाता है। कौन सा ऊतक कहलाता है? उपकला ऊतक, यानी कि एपिथेलियल टिश्यू। तो जंतुओं के बाहरी भाग में, जंतुओं के भीतरी भाग में तथा स्वतंत्र सतहों पर पाया जाने वाला जो ऊतक होता है वो उपकला ऊतक होता है, यानी कि एपिथेलियल टिश्यू होता है। अगला क्वेश्चन है, आरबीसी को टूटने अथवा नष्ट होने की क्रिया क्या कहलाती है? आरबीसी यदि किसी कारणवश टूटती है या नष्ट होती है तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? हीमोलाइसिस कहलाती है। क्या कहलाती है? हीमोलाइसिस कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, आरबीसी के बनने की क्रिया कहलाती है। अभी देखिए आरबीसी के टूटने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? हीमोलाइसिस कहलाती है। लेकिन आरबीसी के बनने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इरिथ्रोपोएसिस कहलाती है। क्या कहलाती है? इरिथ्रोपोएसिस कहलाती है। अगला क्वेश्चन है कि संक्रमण के समय रक्त में डब्ल्यूबीसी की संख्या में अत्यधिक बढ़ोतरी कहलाती है। संक्रमण के समय जब भी रक्त में जो डब्ल्यूबीसी है उसकी संख्या में यदि बढ़ोतरी हो जाती है तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? यह प्रक्रिया कहलाती है ल्यूकोसाइटोसिस। क्या कहलाती है? ल्यूकोसाइटोसिस। अगला क्वेश्चन है, पेशी कोशिकाओं के अंदर पाए जाने वाले पतले तंतु कहलाते हैं। जो पेशी कोशिकाएं होती है उनके अंदर जो पतले तंतु पाए जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? तो उन्हें हम माइक्रोफाइब्रिल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? माइक्रोफाइब्रिल्स कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, जंतुओं का सबसे बड़ा वर्ग है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जंतुओं का यदि सबसे बड़ा कोई वर्ग है तो वो है इंसेक्टा, जिसमें कि कीड़े मकोड़े आते हैं, बहुत बड़ा वर्ग है। तो इंसेक्टा वर्ग आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, कॉकरोच में कितने जोड़ी पैर पाए जाते हैं? तो आपको याद रखना है तीन जोड़ी। और कॉकरोच बेसिकली जो है आर्थ्रोपोडा संघ से बिलोंग करता है, और आर्थ्रोपोडा संघ का ये महत्वपूर्ण लक्षण होता है कि उनमें तीन जोड़ी पैर पाए जाते हैं, यानी तीन जोड़ी पोड्स या पैर पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, शरीर के बाह्य परत तथा आंतरिक परत के मध्य स्थान को कहते हैं। तो शरीर की देखिए जो बाह्य परत होती है तथा जो आंतरिक परत होती है उसके मध्य का जो स्थान होता है वो क्या कहलाता है? सीलोम कहलाता है। क्या कहलाता है? सीलोम कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, पेशियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो आपको याद रखना है मायोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? मायोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिगामेंट में होने वाले खिंचाव को कहते हैं। लिगामेंट में जब कभी भी खिंचाव उत्पन्न हो जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं? स्प्रेन। क्या कहते हैं? स्प्रेन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऊतकों के विघटन को हिस्टोलाइसिस कहा जाता है। यह कथन सही है या गलत तो आपको याद रखना है, सही है, क्योंकि ऊतकों के विघटन को हम हिस्टोलाइसिस ही कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, तंत्रिका तंत्र में एक तंत्रिका कोशिका के डेंड्राइट्स जो होते हैं तथा दूसरी कोशिका के एक्सान जो होते हैं, इनके मध्य पाए जाने वाले विशिष्ट बंध कहलाते हैं। तो आपस में याद रखना है आपको कि किसी भी तंत्रिका कोशिका में एक तंत्रिका कोशिका के जो डेंड्राइट्स होते हैं तथा दूसरी कोशिका के एक्सान होते हैं जो उनके मध्य पाए जाने वाले विशिष्ट बंध को हम क्या कहते हैं, सिनेप्स कहते हैं। कभी-कभी यह भी पूछा जाता है कि दो तंत्रिका कोशिकाओं के मध्य का जो खाली स्थान होता है तो वो भी क्या कहलाता है, सिनेप्स कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, मोटी लंबी तथा परिपक्व अस्थियों के बीच गुहा में पाया जाने वाला मुलायम पदार्थ कहलाता है, तो आपको याद रखना है अस्थि मज्जा। जो भी मोटी लंबी तथा परिपक्व हड्डियां या अस्थियां होती है उनके बीच में जो पाया जाने वाला मुलायम पदार्थ होता है वो क्या कहलाता है, अस्थि मज्जा या बोन मैरो कहलाता है। यहां पर ही आरबीसी, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स का मुख्य रूप से फॉर्मेशन या निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यूबीसी की संख्या में असामान्य कमी को क्या कहते हैं? तो यदि डब्ल्यूबीसी की संख्या में कमी आ जाती है तो इस स्थिति को क्या कहते हैं, ल्यूकोपोनिया कहते हैं। क्या कहते हैं? ल्यूकोपोनिया कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, मेढक जो है एम्फीबिया वर्ग के किस गण का सदस्य है? देखिए मेढक आपको पता है कि एम्फीबिया वर्ग में आता है, लेकिन एम्फीबिया वर्ग के किस गण में आता है तो आपको याद रखा है, रखना है एन्यूरा। किसमें आता है? एन्यूरा गण में आता है। अगला क्वेश्चन है, मेढक के जो मैथुनी आलिंगन होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? तो मेढक के मैथुनी आलिंगन को हम क्या कहते हैं? एम्प्लेक्सस। क्या कहते हैं? एम्प्लेक्सस। अगला क्वेश्चन है, मेढक में किस प्रकार का विदलन होता है? तो मेढक में आपको याद रखना है किस प्रकार का विदलन होता है, असमान प्रकार का या पूर्णभंजी विदलन होता है। अगला क्वेश्चन है, मेढक में किस प्रकार का परिवहन तंत्र पाया जाता है? तो अक्सर याद रखना है बंद प्रकार का। किस प्रकार का? बंद प्रकार का परिवहन या परिसंचरण तंत्र किसमें होता है? मेढक के अंदर। अगला क्वेश्चन है, जो मेढक का हृदय होता है यह कितने कक्षीय होता है? तो आपको याद रखना है यह तीन कक्षीय होता है। अगला क्वेश्चन है, मेढक में कुल कितनी अस्थियां पाई जाती है? तो मेढक में कुल एक सौ तिरपन यानी कि 153 बोन्स पाई जाती हैं। तो यहाँ पे देखिए चैप्टर सेवन के जितने भी इंपॉर्टेंट वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन है उनको हमने आपको आज के इस वीडियो में करा दिया है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।